अगर आप भी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत लाभ लेते हैं तो दोस्तों यह जानकारी आपके लिए है। आपको बता दें कि केंद्र सरकार की तरफ से किसान पोर्टल में जबरदस्त बदलाव किया गया है। जैसे कि दोस्तों आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, हमने यहाँ पर स्क्रीन शॉट लगाया हुआ है। तो दोस्तों अब आपको अपनी beneficiary list यानी कि अपनी जो तेरहवीं किस्त है या फिर बारहवीं किस्त है, आप अपनी किस्त को कैसे देख पाएंगे उसके बारे में हम आपको बताएंगे। साथ ही साथ दोस्तों अब आप किसान पोर्टल से कैसे जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं उसके बारे में भी तमाम जानकारी हम आपको देने वाले हैं। दोस्तों प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पोर्टल पर बड़ा बदलाव कर दिया गया है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि आप किस प्रकार से जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं और जो आपकी तेरहवीं किस्त है दोस्तों वह कब आने वाली है उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले आपको आ जाना है गूगल क्रोम ब्राउजर में। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, अगर आपके पास मोबाइल है तो यह जानकारी आप अपने मोबाइल से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो सिंपल दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप करना है किसान। अगर आप किसान पोर्टल की वेबसाइट को जानते हैं तो वह भी आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, लेकिन काफ़ी ऐसे किसान हैं जो वेबसाइट को नहीं जानते हैं, तो सिंपली आपको यहाँ पर क्या लिख करना है, किसान आपको लिख देना है और सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे तो फर्स्ट नंबर पर आप देख पाएंगे यहाँ पर आपको प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल वेबसाइट नजर आ जाएगी, जहां पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों यहां पर क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है। तो दोस्तों जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर हम प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको कॉर्नर में थ्री डॉट दिखाई दे रहे होंगे, आपको यहां पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको अपने मोबाइल को डेस्कटॉप साइट में कर लेना है। जैसे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन दिखाई देगा और यहाँ पर एक बॉक्स भी है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपका जो मोबाइल है वह कंप्यूटर के भांति चलने लगेगा। जिस तरह से कंप्यूटर में यह वेबसाइट दिखेगी इसी प्रकार से आपके मोबाइल में भी दिखने लगेगी। अब दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद सबसे पहले आप देखेंगे कि जो सरकार की तरफ से बारहवीं किस्त ट्रांसफर की गई थी वह सत्रह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को ट्रांसफर की गई थी। वहीं दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि जिन किसानों ने केवाईसी नहीं की है वह केवाईसी करा सकते हैं, ओटीपी के जरिए भी करा सकते हैं और दोस्तों बायोमेट्रिक के जरिए भी, यानी किसी भी नज़दीकी सीएससी केंद्र पर जाकर केवाईसी को कंप्लीट करा सकते हैं। अब दोस्तों आप जैसे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप देखेंगे कि दोस्तों यहाँ पर जो यह आइकन अपडेट किए गए हैं यह पहले इस प्रकार से नहीं थे। यह आइकन दोस्तों एक साइड में दिए हुए थे स्टेप बाय स्टेप करके, जहाँ से दोस्तों आप संपूर्ण जानकारी को प्राप्त कर सकते थे। अब दोस्तों यहाँ से आप केवाईसी को कंप्लीट कर सकते हैं अगर आप मोबाइल से करना चाहते हैं। यहाँ से आप दोस्तों रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, यानी कि अगर आप नए किसान हैं, आपने अभी तक प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में आवेदन नहीं किया है तो आप यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। सीएससी केंद्र के अनुसार भी आप यहाँ पर कर सकते हैं दोस्तों रजिस्ट्रेशन। और आप नीचे स्क्रॉल करेंगे यहाँ से दोस्तों आप देख सकते हैं, यहाँ से दोस्तों आप beneficiary status देख सकते हैं, beneficiary list देख सकते हैं। और नीचे स्क्रॉल करेंगे दोस्तों आपको यहाँ से उस और भी जो जानकारी है वह देखने को मिल जाएगी। यहाँ से रिफंड कर सकते हैं अगर आपने किसी धोखाधड़ी से या गलती से आपके अकाउंट में ज़्यादा किस्त आ चुकी है तो आप यहाँ से रिफंड भी कर सकते हैं। हेल्प डेस्क में दोस्तों आप हेल्प प्राप्त कर सकते हैं और डाउनलोड यानी कि डाउनलोड के ऑप्शन पर जाकर आप प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का जो ऑफिशियल दोस्तों यहाँ पर ऐप बनाया गया है उसको भी डाउनलोड करके आप यूज़ कर सकते हैं। आप दोस्तों अपनी के जो के सी सी एन के क्रेडिट कार्ड है उसको भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अब सिंपल दोस्तों बात करते हैं कि आप अपनी लिस्ट को कैसे देख सकते हैं, अपनी जो किस्त है वह आप कैसे देख पाएंगे। तो सिंपल दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना है beneficiary status पर। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है, जहाँ पर दोस्तों आप अपने मोबाइल नंबर के जरिए भी किस्त को देख सकते हैं और अपने रजिस्ट्रेशन नंबर से भी आप किस्त को देख सकते हैं। ध्यान रहे मोबाइल नंबर आपका वही होना चाहिए जिस जो दोस्तों आपकी इस योजना में लिंक हो, यानी कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में लिंक आपका मोबाइल नंबर होना चाहिए। उसी पे दोस्तों ओटीपी आएगा और उसी के जरिए दोस्तों आप अपनी किस्त को देख पाएंगे। तो चलिए यहाँ पर हम क्लिक करते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर पर। हमारे पास रजिस्ट्रेशन नंबर है तो यहाँ पर हम रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देते हैं। उसके बाद आपको कैप्चा कोड डालना होगा। तो हमने दोस्तों यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वह डाल दिया है। अब बारी आती है कैप्चा कोड की। अब देखिए तो यहाँ पर कैप्चा कोड है, अगर आप यहाँ पर डालेंगे तो यह कार्य नहीं करेगा। तो सिंपल दोस्तों आपको क्या करना है, इस पर आपको क्लिक करके रखना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नया जो टैब है वह टैब ओपन करना होगा, यानी कि आपको प्रीव्यू इमेज पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर यह कैप्चा कोड आ चुका है। अब यह आपको टाइप कर लेना है जो कि आपको वहाँ पर लिखना होगा। दोस्तों हमने यहाँ पर कैप्चा कोड डाल दिया है और आपको गेट डेटा पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर आपका जो लिस्ट है वह देखने को मिल जाएगी और दोस्तों यहाँ पर भी अपडेट सरकार द्वारा कर दिया गया है।
आप जैसे ही नीचे स्क्रॉल करेंगे दोस्तों, तो नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि दोस्तों यहाँ पर जो किस्तें हैं वह भी यहाँ पर अपडेट की गई है। जिस तरह से पहले दिखाया जाता था इस तरह से यहाँ पर अभी नहीं दिखाया जा रहा है। यहाँ पर कलर भी कर दिया गया है, यानी कि आप यहाँ पर देख सकते हैं पहली किस्त, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फाइव और दोस्तों यहाँ पर अब तक बारह किस्तें सरकार द्वारा ट्रांसफ़र की जा चुकी हैं। तो यहाँ पर आप इस प्रकार से अपनी किस्त को देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर अब तक सरकार द्वारा बारह किस्तें ट्रांसफ़र हो चुकी हैं। अब यहाँ पर दोस्तों तेरहवीं किस्त आने वाली है, तेरहवीं किस्त यहाँ पर आने वाली है। और जैसे ही यहाँ पर दोस्तों अपडेट आएगा तेरहवीं किस्त को लेकर तो आपको जानकारी दी जाएगी। तो यहाँ पर जो हमें जानकारी मिली है वह ये मिली है कि जो आपकी तेरहवीं किस्त है वह दोस्तों फरवरी तक आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो सकती है। हो सकता है कि जनवरी के लास्ट में भी आपको किस्त मिल जाए। तो दोस्तों जनवरी या फरवरी में आपको तेरहवीं किस्त मिल जाएगी। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल करिएगा, आप सभी के सवाल को जवाब दिया जाएगा। और इस प्रकार से दोस्तों आप अपनी किस्त को देख सकते हैं, अपना नाम देख सकते हैं और दोस्तों आप अपनी किस्त में अपडेट भी कर सकते हैं, यानी करेक्शन भी कर सकते हैं अगर आपकी किस्त नहीं आई है तो। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।